तो डियर, अब तक हमने जो है अपने इस चैनल पे MRS Study पे देखा Environmental Engineering में कि क्वालिटी ऑफ वाटर पैरामीटर्स कौन-कौन है और वन बाय वन सभी चीज़ों के बारे में हमने जो है डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे हम लोग जो है वाटर क्वालिटी इंडेक्सेस के बारे में डिस्कस करेंगे। To determine the what drinking water quality, है ना, ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटीज़ को डिटरमाइन करने के लिए कि अर्बन एरियाज़ में कैसा होगा, रूरल एरियाज़ में कैसा होगा और इंडस्ट्रियल एरियाज़ में कैसा वाटर हम लोग यूज़ करेंगे, उसके लिए वाटर क्वालिटी इंडेक्स जानना ज़रूरी है। तो water quality index is an index reflecting the composite influence of different water quality parameters which is considered and taken for calculation of water quality index. ताकि जो है वाटर क्वालिटी इंडेक्स को कैलकुलेट कर सकें, उसके लिए हम लोग को जो है वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स को समझना और जानना ज़रूरी था। इसलिए सबसे पहले उस चीज़ के बारे में हमने जो है पहले डिस्कस कर लिया। City ranking as per water quality test conducted by Bureau of Indian Standards. तो कुछ सिटीज़ का नाम है और उसका रैंकिंग है। ये जो रैंकिंग है ये 2021 के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे मुंबई में 0 out of 10, number of sample fail, uh, failing, capital और रैंक। दूसरे नंबर पे हैदराबाद और भुवनेश्वर 1/10, 1/10। तीसरा में रांची 1/10, चौथा में रायपुर 5/10। उसके बाद है आपका पांचवा नंबर पे अमरावती 6/10, 6 में शिमला 9/10, 7 में चंडीगढ़ 10/10, 8 में तिरुवनंतपुरम 10/10, 9 में पटना एंड भोपाल 10/10, दसवां नंबर पे गुवाहाटी एंड बेंगलुरु 10/10 ये एंड गांधीनगर भी 10/10 है। इलेवेंथ नंबर पे लखनऊ, जम्मू, 12 नंबर पे जयपुर, देहरादून, ये सभी 10/10 है। 13 में चेन्नई 10/10, 14 में कोलकाता 9/10 एंड 15 में दिल्ली 11/11। ये जो है क्या दिया गया था आपका, तो ये दिया गया है city ranking as per water quality test conducted by Bureau of Indian Standard, number of sample failing, ये यहाँ पे जो है दिया गया है। ओके, तो ये आपका है। उसके बाद अब बात करते हैं water safety plan. Water safety planning is a comprehensive risk assessment and risk management approach. पानी को सेफली, सेफ्टी के लिए एक प्लान बनाना एक अपने आप में रिस्क है, क्योंकि आप कितना भी रोक लीजिए पानी को पॉल्यूट होने से, वो होकर ही रहता है, चाहे थोड़ा सा हो, चाहे ज़्यादा हो, चाहे बहुत ज़्यादा हो। That encompasses all the steps in drinking water supply chains from catchments and consumers, है ना, कहाँ से पानी लिया जा रहा है और कहाँ तक पानी को जो है पहुँचाया जा रहा है। Water demand. To design a water supply scheme we must first estimate the population for which the scheme should be designed, है ना, कहाँ पे पानी हमें पहुँचाना है, कितने नंबर ऑफ पीपल के लिए पानी पहुँचाना है, उसके लिए एक प्रॉपर स्कीम को डिज़ाइन करना ज़रूरी है। The scheme once installed must cater for the demand for projected population up to some predetermined future data, है ना, कुछ भविष्य के लिए जो है हम लोग डाटा मानकर कि भाई आज यहाँ पे हम इस पानी के टंकी को बैठा रहे हैं तो ये पानी की टंकी की क्षमता जो है एक हज़ार लीटर है। अब ये एक हज़ार लीटर अभी अगर दस लोग हैं तो मिलकर दस दिन में ख़त्म कर रहा है, तो आने वाले समय में हज़ार लीटर सौ लोग जो है कितने दिन में ख़त्म करेंगे और कितने साल में ख़त्म करेंगे, इस तरीके से जो है एस्टिमेशन करते हैं, लेकर चलते हैं और उसके अनुसार जो है कैलकुलेट करके एक जो है डिज़ाइन बना पाते हैं स्कीम के अंतर्गत। तो वो हमारा कहलाता है water demand. Design period. A water supply scheme include huge and costly structures, है ना, एक ह्यूज एंड कॉस्टली स्ट्रक्चर्स होते हैं जैसे reservoirs, dams, pumping units, distribution system, ये सभी जो कि तुरंत आज बनाए कल बोल दे कि भाई इसको हटा दो, अब इसकी ज़रूरत नहीं है, तो ऐसा नहीं होता है।
इसको रिप्लेस करना और इंक्रीज करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए हम लोग जो है एस्टिमेट करते हैं फ्यूचर को कैलकुलेट करते हुए। Various components are designed such that future needs of community get satisfied. This future need is called design period. जो ये जो फ्यूचर नीड्स दिखाता है उसको जो है डिज़ाइन पीरियड कहा जाता है कि भाई कितने सालों के लिए पानी को सप्लाई करने के लिए बनाया जा रहा है, कितने साल तक ये टिका रहेगा, पानी को सप्लाई करता रहेगा और लोगों की बढ़ोतरी होने के बावजूद भी। The design period should neither be too short और नोर बी लॉन्ग। ना ही बहुत ज़्यादा लंबा डिज़ाइन पीरियड होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा छोटा होना चाहिए। तो as per government of Indian manual, है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडियन मैनुअल के अकॉर्डिंग यानी जी ओ आई के according component and design period कुछ दिए गए हैं। जैसे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट अगर बना रहे हैं तो कम से कम पंद्रह साल के लिए तो बनाना ही पड़ेगा। पाइप कनेक्शन कर रहे हैं तो कम से कम तीस साल तक के लिए ऐसा करना होगा कि वो तीस साल तक चले। सर्विस रिजर्वायर अगर बना रहे हैं यानी ओवरहेड टैंक या ग्राउंड टैंक तो कम से कम पंद्रह साल चलना चाहिए, वैसा बनाएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अगर बना रहे हैं तो कम से कम तीस साल तक चलना चाहिए। इस तरीके से डिज़ाइन पीरियड जो है हम लोग बनाते हैं। तो ये जो है आपको समझ में आना चाहिए। ये जो है गवर्नमेंट के अनुसार गवर्नमेंट डाटा जो है दिया गया है। कई बार एग्जाम्स में ये जो डाटा है इससे related exact tick tock ditto question जो है एग्जाम्स में आ जाते हैं। तो अगर ये डाटा याद रहेगा तभी तो आप बता पाएंगे ना, डाटा ही आपको याद नहीं रहेगा तो आप कैसे बता पाएंगे। तो डियर देखो, आज ये वीडियोस थोड़ा शॉर्ट ही है, ज़्यादा लंबा मैं इस चीज़ को नहीं करने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपने दोस्तों के साथ जो है एक बार शेयर कर दो। एंड इसका जो नोट्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के थ्रू जो है आप इसे प्राप्त कर सकते हो, या आप हमारे साथ जुड़े हो उसके लिए मुझे बहुत खुशी है कि आप हमारे साथ जुड़कर इस वीडियोस को देख रहे हो। और ये जो टॉपिक है बीटेक फिफ्थ सेमेस्टर के लिए इम्पॉर्टेंट है, जो लोग भी बीटेक फिफ्थ सेमेस्टर में उन लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। तो इस तरीके की वीडियोस आपको और भी मिलता रहेगा, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखे रहो। Thank you.